नमस्कार दोस्तों, Market-Delight में आपका स्वागत है। तो हम लोग आज बात करेंगे fibonacci retracement के बारे में, ठीक है। बहुत सारा आपका एक दो वीडियो में, आपका स्टॉक टॉक वीडियो में देखे होंगे कि मैं fibonacci retracement यूज किया हूँ। तो fibonacci retracement क्या होता है और कैसे काम करता है, आज हम लोग डिटेल में बात करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो आगे बढ़ते हैं, नॉर्मल जैसा हम लोग चलते हैं इन्वेस्टिंग डॉट कॉम पे। ये हो गया हम लोग का इन्वेस्टिंग डॉट कॉम और आज यूजुअल हम लोग यहीं पे सर्च करेंगे निफ्टी फिफ्टी, ठीक है। निफ्टी फिफ्टी यहाँ पे रेगुलर जब सर्च करते हैं तो ये वाला हम लोग का रिसेंट सर्च में आ जाता है, करेक्ट। अगर नहीं आ रहा है तो आपका आप टाइप कर सकते हो निफ्टी फिफ्टी, ठीक है। तो निफ्टी फिफ्टी में क्लिक किया और आ गया हम लोग का निफ्टी फिफ्टी का विंडो। हम लोग चलते हैं इसका टेक्निकल चार्ट पे। मैं आपको एक आ, आ, यहाँ पे एक तो टिप्स देना चाहूँगा कि यहाँ पे जितना वीडियो अगर आता है ना, इसको क्रॉस कर देते हैं, ठीक है ना, क्योंकि ये वाला अगर इंटरनेट में आ, इंटरनेट में चलता रहेगा तो फिर आपका डेटा बैलेंस में भी दिक्कत हो सकता है। प्लस आपका, मानता हूँ आजकल जियो अनलिमिटेड हो गया है, फिर भी आपको दिक्कत हो सकता है, इसलिए क्योंकि यहाँ ये वाला आपका जो चार्ट है, टेक्निकल चार्ट, ये वाला स्लो हो जाता है, ठीक है, ओके। तो वॉल्यूम का कर देते हैं हम लोग क्रॉस, क्योंकि अभी ज़रूरत नहीं है, और इसको कर देते हैं लाइन। तो ये वाला आपका लाइन आ गया, ठीक है। और हमेशा कोशिश कीजिएगा कि यहाँ पे नीचे में एक ठो ऑटो और एक ठो लॉग, ठीक है, लॉग यहाँ पे ऑप्शन है, लॉग ऑप्शन ऑन होना चाहिए, ठीक है। इसमें लॉग ऑप्शन ऑन होने से इसमें आपका जो भी नॉइज है छोटा छोटा उसको वो कट हो जाता है, करेक्ट। तो चलते हैं दोस्तों, सबसे पहले ये ये हो गया चार्ट, और विजिबिलिटी के लिए इसको आप कलर भी चेंज कर सकते हो, अगर नहीं कर रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है। इसको कर देते हैं ब्लैक कलर, ओके, ठीक है। तो fibonacci के लिए हम लोग को यहाँ पे एक ठो ऑप्शन है, ये वाला आपका पिच फॉर्क, आपका फॉर्क टाइप का एक ठो साइन दिखता होगा, वो लगभग ऊपर से तीन नंबर में आ जाता है, करेक्ट। तो इसमें जब अगर क्लिक करोगे आप लोग तो यहाँ पे आपका पूरा लिस्ट आ जाता है, ठीक है। ये बहुत आ, मतलब एक एक सिग्नेचर एक एक चीज़ बोलता है, ठीक है ना। तो हम लोग को काम कर, हम लोग का जो काम है वो है हम लोग का fibonacci retracement में। तो fibonacci retracement आप नीचे जाओगे तो यहीं पे आपको fibonacci retracement आ जाएगा, एफ आई बी रिट्रेसमेंट लिखा हुआ है शॉर्टकट में, करेक्ट। तो करते हैं हम लोग क्लिक, ठीक है। इसमें कुछ नहीं आता है, आप लोग को खुद ड्रॉ करना पड़ता है। आप लोग का यहाँ पे देखना कौन सा सबसे हाईएस्ट में है, हाईएस्ट पॉइंट को लेके आप चलोगे लोएस्ट पॉइंट को, ठीक है, ठीक है, और फिर से उसको करोगे एक्सटेंड, जैसे कि लोएस्ट पॉइंट वहाँ तक ही पहुँचे, ठीक है। तो ये मैं कर दिया। करने के बाद और एक बार आपको क्लिक करने से ये वाला आपका रिट्रेसमेंट प्लॉट हो जाता है, ठीक है। मैं अगर दोबारा बताना चाहूँगा कि यहाँ पे हम लोग का ये सिग्नेचर जो आ जाता है, ये साइन आ जाता है, तो ये साइन से आपको fibonacci retracement क्लिक करना है, करेक्ट। फिर आपका जो टॉप, वहीं पे आपका जो चार्ट है उसी चार्ट में टॉप को आपको रखना है, टॉप को आपको पिक करना है, देखना है कौन सा वाला टॉप है, वहाँ से लेकर इसका पूरा पूरा आपका बॉटम पॉइंट तक, जो निफ्टी का चार्ट है तो 7620 जो आ रहा है वो इसका बॉटम है, ठीक है, 7620। तो 7620 से आपको पूरा उसी लेवल में लेके छोड़ना है, करेक्ट। ये आपका प्लॉट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो रिट्रेसमेंट लेवल है ये वाला पूरा थंब रूल है, एक्सपेरिमेंटली जो किया गया है, ठीक है। तो उसी हिसाब से ये लोग काम करते हैं। तो यहाँ पे अगर सेटिंग में आप जाओगे बहुत कुछ चीज़ है इसमें, अभी हम लोग को कुछ काम उसमें है नहीं, ठीक है। कोऑर्डिनेट, यहाँ पे कोऑर्डिनेट के हिसाब से कौन सा कोऑर्डिनेट थे, कौन सा कोऑर्डिनेट आप लोग लिए हो, जैसे कि हम लोग बारह हज़ार छः सौ बारह हज़ार तीन सौ अड़सठ से फिर यहाँ से सात हज़ार छः सौ तक लिए हैं। इसमें आप लोग अब भी इसको चेंज भी कर सकते हो, थोड़ा अगर ऊपर नीचे हो जाएगा तो यहाँ पे अगर आपका प्लॉटिंग में कोई दिक्कत हुआ होगा, लेकिन आपको परफेक्ट फिगर पता है तो इसमें आप चेंज भी कर सकते हो, करेक्ट। और विजिबिलिटी के हिसाब से ये वाला जो भी आपका टाइम फ्रेम के हिसाब से ही है, करेक्ट। तो इसको कर देते हैं ओके। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि यहाँ पे जो रेंज होता है वो रेंज के हिसाब से काम होता है, और सब stock के लिए अलग-अलग होता है और सब इंडेक्स के लिए अलग-अलग होता है। कोई चीज़ यहाँ से जाके रिट्रेस करता है, फिर कोई चीज़ ये वाला लेवल में जाके फिर रिट्रेस करता है। और हमेशा मैक्सिमम stock क्या होता है कि इसी दायरे में घूमता रहता है, ठीक है। इसको रेंज मिल जाता है और इसी रेंज में ही वो घूमता रहता है या इसी रेंज में घूमता रहता है हमेशा। कंसोलिडेशन देखिए, आप देखिएगा यहाँ पे जैसे कि कंसोलिडेशन शुरू हो गया, ठीक है, ये पूरा जो बॉटम लाइन तक ये कंसोलिडेशन शुरू होने से ये वाला ऐसे ही मूवमेंट करता रहता है। फिर जब भी इसको ब्रेकआउट दे देता है या इस, इस दायरे से बाहर निकल जाता है फुल फोर्स में, या आप बोल सकते हैं हाई वॉल्यूम में अगर ये बाहर निकलता है तो फिर इसी दायरे में फिर वो घूमना शुरू कर देता है। फिर एज यूजुअल इसको पार जब करेगा, इसको पार करने के बाद फिर इसी मतलब मैं बोल रहा हूँ कि इसको वॉल्यूम के साथ पार करना चाहिए, ठीक है ना। ये वाला लेवल को अगर वॉल्यूम के साथ पार कर रहा है देन अगेन वो नेक्स्ट वाला लेवल में जाता है। जब नीचे आता है, ये वाला फोर्स ज़्यादा था बोल के इसमें ज़्यादा कंसोलिडेशन का गुंजाइश नहीं था, फिर भी जब नीचे भी आता है तो ऐसे ही काम होता है, ठीक, करेक्ट। तो ये वाला हो गया, जैसे कि एक निफ्टी का मैं आपको दिखा दिया। अगर आप प्लॉट करोगे कोई stock का भी तो आपको कभी कभी क्या होता है ना, यहाँ पे यहाँ पे लोग एंट्री कर देते हैं, ठीक है ना। बहुत सारा वीडियो में कमेंट आया था कि यहाँ पे लोग एंट्री कर देते हैं तो फिर से उन लोगों को प्लॉट करना पड़ रहा है शुरू से। आपको ये वाला बार में एंट्री नहीं करना है, उसके नीचे वाला बार में एंट्री करना है, जो कि आपका टाइम फ्रेम का जो चीज़ है वो टाइम फ्रेम का बगल में एक तो है जो बार है सर्च बार, उसमें ही आपको करना है, करेक्ट। तो इसमें अगर आप करोगे तो मैं सपोज कर रहा हूँ कि हीरो मोटोकॉर्प, करेक्ट, हीरो हीरो माने से आ जाएगा हम लोग हीरो मोटोकॉर्प एनएससी, हीरो मोटोकॉर्प में हम लोग को प्लॉट करना है, करेक्ट। तो इसको हम मतलब करेंगे क्लिक। ये जितना बार इसका ये है कि जितना बार आप जितना बार चार्ट लाओगे उतना बार आपको प्लॉट करना पड़ेगा, बिकॉज सबका रिट्रेसमेंट अलग अलग होता है, सबका पिक पॉइंट अलग होता है, ठीक है। तो इसका हो गया ये वाला पिक पॉइंट, और ये पिक पॉइंट हम लोग यहीं से शुरू कर सकते हैं और हम लोग किए ड्रॉ। ये पूरा बॉटम पॉइंट पे चलते हैं, बॉटम पॉइंट पे ये हो गया आपका बॉटम पॉइंट, करेक्ट। और इसमें अगर मैं आपको बोलूँगा कि इसमें अगर आप लोग कैंडल स्टिक दे देते हो ना, ये आपको और हेल्प करता है चीज़ को सीखने में, ठीक है। और इसमें वॉल्यूम अगर लाल ले आते हो, एक सेकेंड, वॉल्यूम, तो वॉल्यूम बार अगर ले आते हो तो इसमें पता चल जाएगा कि ये वाला जैसे जो कैंडल है, ये वाला कैंडल उसके पीछे वॉल्यूम था कि नहीं, ठीक है। जैसे कि ये वाला जो कैंडल है इसमें हाई वॉल्यूम था, और ये वाला जो कैंडल है उस उसमें उतना वॉल्यूम, ये वाला जो आपका एक ठो लाइन ड्रॉ किया हुआ है अगर उसका नीचे है तो वॉल्यूम कम के साथ काम हुआ है, मतलब नीचे भी आया है तो कम वॉल्यूम के साथ नीचे आया है और ऊपर गया है तो कम वॉल्यूम के साथ ऊपर गया है, ठीक है। तो इसी हिसाब से जैसे कि लास्ट वाला जो आपका बार है ये वॉल्यूम के साथ बाहर तोड़ा है, अगर इसी इसी दायरे के अंदर और एक दो ग्रीन कैंडल बन जाता है विथ वॉल्यूम तो आप आप सोच सकते हो कि ये वाला लेवल टूट गया है, ठीक है। हीरो मोटोकॉर्प के ऊपर बहुत जल्दी मैं वीडियो ला रहा हूँ उसका stock टॉक के ऊपर, तो आप लोग देख लीजिएगा, उसमें हम लोग ये fibonacci के बात करने ही वाले हैं उसमें, ठीक है।
तो ये हो गया आप लोग का fibonacci retracement. कोई भी डाउट हो तो हम मेरे को पूछ सकते हैं, उतना डिफिकल्ट नहीं है। एक एक अगर एक बार आपको प्लॉटिंग ढंग से नहीं हो रहा है तो दूसरा बार एक बार कोशिश कर सकते हैं, सो that आपको समझ में आ जाए। और एक बार समझ में आ जाएगा तो मतलब जितना बार आप technical analysis करोगे बार बार आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगा, करेक्ट। तो एक बार सीख जाओ, फिर एनालिसिस करो अच्छे से, फिर डिसीजन लो, ठीक है। आशा करता हूँ कि आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं, ठीक है, और बेल आइकन को भी दबा सकते हैं आपका सब्सक्रिप्शन के बाद, करेक्ट। तो signing out, thank you, thank you so much.